नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, भारत के जो एजुकेशन सिस्टम का इस वक्त हाल है बहुत ही कंसर्निंग हो चुका है। CUET की बात करेंगे तो जो उसका रिजल्ट डिक्लेयर होना है CUET यूजी का, वो भी कब डिक्लेयर हो रहा है इसका कोई भी अभी अंदेशा नहीं मिल रहा है। इस तरह की हेडलाइंस लगातार अखबारों में चल रही हैं कि लाइकली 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 कि CUET एनटीए आज रिजल्ट डिक्लेयर कर देगा CUET यूजी का, ये चल रहा है। मैंने आज भी टाइम्स ऑफ इंडिया के अंदर ये आर्टिकल देखा, ये अभी अभी दोपहर का ही आर्टिकल है, 24 जुलाई एक बज के पचास मिनट का आर्टिकल है, और वहां पर लिखा हुआ है कि NTA is likely to declare the result today. अब ये मैं कल भी देख रहा था किसी और अखबार के अंदर, फिर मैंने परसों भी देखा था किसी और अखबार के अंदर। 19 जुलाई को होता है रीटेस्ट, सब लोग इसको जानते हैं, और वो रीटेस्ट 1000 स्टूडेंट्स का हुआ जिनका ये क्लेम था उस वक्त कि भाई हमको पूरा एक घंटा नहीं मिला था, उनका एनटीए ने रीटेस्ट करवाया, वो भी आवाज़ इसलिए सुन ली गई because वो नीट का इतना मामला जो चल रहा था, तो एनटीए को उस पर भी यहाँ पर बोलना पड़ गया। रीटेस्ट हुआ, रीटेस्ट को यहाँ पर इसकी जो आंसर की है वो यहाँ पर जारी करी गई और आपसे कहा गया कि आप इस आंसर की को, प्रोविजनल आंसर की को चैलेंज कर सकते हैं। अब यार वो तो अभी कल तक की बात है, इतना जल्दी बिना आप मतलब बिना रियल आंसर की या ओरिजिनल या फिर या फिर फाइनल आंसर की मैं बोलूं, फाइनल आंसर की बिना रिलीज किए कैसे यहां पर रिजल्ट आ सकता है? तो ये ये न्यूज कैसे ही यहां पर पॉसिबल हो रही है कि रिजल्ट टुडे, आपकी अभी फाइनल आंसर की नहीं आई है, फाइनल आंसर की नहीं आई है, और बिना फाइनल आंसर की के कैसे रिजल्ट यहां पॉसिबल है? चलिए अगर मान लीजिए ये भी चीज करी गई कि हाथी हाथ आपने फाइनल आंसर की दे दी, हाथी हाथ आपने रिजल्ट निकाल दिया, हो सकता है ये चीज भी यहां पर हो जाए। एनटीए कुछ भी कर सकता है, अब तो बात ये है, है ना, कुछ भी एक्सट्रीम पे जा सकता है। तो अगर ये चीज शुरू भी होती है तो यहां पर ऐसा मानना जा रहा है कि ठीक है जो सेशन है वो 15 दिन के आसपास फिर भी डिले हो जाएगा क्योंकि काउंसलिंग होगी और इसका भी लंबा चौड़ा प्रोसेस होता है। लेकिन यार जो भी चीज़ यहाँ पर अभी हो रही है, मुझे लगता है कि एक्सपेक्टेड जो है, I can not very surely say but yes what I feel कि हाँ जुलाई के लास्ट तक यहाँ पर रिजल्ट आने के चांसेस हैं, जुलाई के लास्ट तक। But you can you never know, because पहले एनटीए ने कहा था 30 जून तक रिजल्ट आना था, थर्टी जून के आसपास रिजल्ट आना था, लेकिन उसके बाद जब रिजल्ट डिले हुआ तो एनटीए ने कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया ही नहीं कि रिजल्ट क्यों डिले हुआ, कब आएगा, कोई भी स्टेटमेंट नहीं था एनटीए की तरफ से। अभी भी एक्सपेक्टेड ये है कि हाँ भैया जुलाई तक तो शायद दे ही दें ये लोग रिजल्ट, जुलाई लास्ट तक, अगस्त फर्स्ट वीक तक, और इससे डिले ना ही करें तो ज़्यादा बेटर है। और दूसरी बात ये कि अगर मान लीजिए रिजल्ट आ भी जाता है उससे पहले भी, तो भी इसके बाद अभी काउंसलिंग होगी, बहुत लंबा चौड़ा प्रोसीजर होता है। मुझे लगता है कि जो भी कॉलेजेस के अंदर यहाँ पर स्टूडेंट जाएंगे वो स्टूडेंट का एकेडमिक जो ईयर है वो काफ़ी यहाँ पर हैम्पर होगा। तो जो एकेडमिक ईयर यहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ का होगा, कॉलेजेस का होगा, वो डेफिनेटली छोटा यहाँ पर हो जाएगा।
अब उससे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? उससे इंपैक्ट ये पड़ेगा कि भाई आपकी जो क्लासेस हैं वो रिड्यूस हो जाती हैं, है ना। भाई जाहिर सी बात है, कोई अगर आपका कोर्स है, वो आपका कोर्स एक महीने का है, लेकिन अगर आप उसमें पाँच दिन डिले कर दोगे तो आपके पास ऑप्शन क्या है, आप नंबर ऑफ क्लासेस कम कर दोगे, या फिर दूसरा ऑप्शन ये होता है कि आप क्लासेस का ड्यूरेशन टाइम बढ़ा दोगे, या फिर आप कहोगे कि भैया हम आपकी संडे को भी क्लास लेने वाले हैं, एक्स्ट्रा क्लासेस होने लगेंगी। एक्स्ट्रा क्लासेस का टाइम तब होता है जब आपकी रेगुलर चीजें चल रही हो, टीचर कुछ आपको ज्यादा पढ़ा रहा हो या टीचर किसी वजह से क्लास ना ले पाया हो, तो ठीक है भाई एक्स्ट्रा क्लास लेके हमने कवर करा दिया, है ना, बच्चे को ज्यादा डाउट हो गए क्लासेस के अंदर, हम एक क्लास में उतना पढ़ा नहीं पाए तो ये हमने एक्स्ट्रा क्लास लगा ली। यहां पर सेशन शुरू ही हो रहा है तो एक्स्ट्रा क्लासेस की बात पहले से लगी हुई है। अब गलती यहां पर किसकी है? गलती यहां पर साफ साफ एनटीए की। आप देखिए इस चीज को, एनटीए की गलती हो रही है, ये गलती शिफ्ट हो रही है कॉलेजेस के ऊपर, मतलब ये इसका प्रेशर शिफ्ट हुआ कॉलेजेस के ऊपर कि भैया आपको उतने टाइम स्पैन में अपना करिकुलम, अपना एकेडमिक ईयर कंप्लीट करना है। करी कॉलेज ने इस चीज को शिफ्ट किया स्टूडेंट के ऊपर। अरे यार, हर एक जैसा स्टूडेंट नहीं होता है, कोई एक ऐसा स्टूडेंट होता है जिसको दो क्लास के अंदर कोई एक टॉपिक समझ में आ जाता है, कोई एक स्टूडेंट होता है जिसको पांच छह क्लासेस लग जाती है समझने के लिए। अब आप इस तरह की डिले करके एनटीए ने ये बर्डन शिफ्ट कर दिया स्टूडेंट के ऊपर कि तुमको पांच क्लास के दो क्लास के अंदर चीजों को समझना है, और अगर नहीं समझते हो तो उसके बाद तुम जानो तुम्हारा काम, हम दो ही क्लासेस में पढ़ा पाएंगे आपको, है ना। अब यहां पर यह कहा जा रहा है कि भाई इस तरह के आर्टिकल भी देखे मैंने इकोनॉमिक टाइम्स के, जहां पर यह लिखा है कि CUET जो डिले हुआ है इसमें क्या सॉल्यूशन ये लोग निकाल रहे हैं कि भैया वीकेंड को ये कट कर देंगे। मतलब क्या करेंगे ये लोग कि सैटरडे संडे नाम की चीज ही नहीं बचेगी आपके वीक के अंदर, यानी कि आपकी क्लासेस मंडे टू फ्राइडे के साथ साथ आपकी क्लासेस सैटरडे को भी हो रही है, आपकी क्लासेस सैटरडे को भी होगी, आपकी क्लासेस संडे को भी होगी, इन दोनों ही दिन आपकी क्लासेस हो रही है। वाह, मतलब ये तो एक अलग ही लेवल की बात हो रही है कि सैटरडे संडे भी क्लास होगी। अभी कितनी होगी, क्योंकि प्रैक्टिकली सोचा जाए तो इंसान है, है ना, जो ऐसा नहीं है कि स्टूडेंट को पढ़ना है, टीचर भी पढ़ाने आएगा भाई, उसकी भी फैमिली होती है। सोचो एक बार प्रैक्टिकली, मतलब क्या होता है ना, कभी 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 लोग प्रैक्टिकली नहीं सोचते हैं। अरे भाई जो टीचर है उसकी भी फैमिली है, उसको भी संडे को अपने लोगों को टाइम देना है, है ना, कितना पॉसिबल होगा। और अगर मान लो पढ़ाने आ भी जाता है मास्टर, कितना मन से पढ़ाएगा, कितनी ईमानदारी से पढ़ाएगा, कितना डेडिकेटेडली पढ़ाएगा, कितनी एनर्जी से पढ़ाएगा, कितने मन मार के पढ़ाएगा, ये आप लोग नहीं जानते, है ना, स्टूडेंट नहीं जानता। ठीक है, आपने सैटरडे संडे, आप कह रहे हो विंटर ब्रेक को हम छोटा कर देंगे। एक ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए जरूरी होता है कि हर तरीके से इंसान डेवलप हो रहा हो, मेंटली, फिजिकली, है ना, इमोशनली, हर चीज उसके अंदर डेवलप हो। इस तरह के विंटर ब्रेक्स या फिर summer breaks, whatever it is, आप सोचो बच्चा छोटा ही है यार, एनटीए, एनटीए भैया बच्चा भी छोटा है, बहुत बड़ा नहीं हुआ है, उसको वो ब्रेक्स की रिक्वायरमेंट है। बट ठीक है, कॉलेजेस कर क्या सकते हैं, कॉलेज, कॉलेजेस के पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, उसको कोर्स टाइम पे कराना है, कोर्स तो कट करेंगे नहीं, कोर्स टाइम पे होगा, लेकिन जो कोर्स टाइम पे हो रहा है उस चीजों में what is the, what is the, uh, मैं कहूंगा कि कितना क्वालिटी पे यहां पर इंपैक्ट पड़ेगा, ये चीज सोचने वाली है।
क्वालिटी पे इंपैक्ट डेफिनेटली पड़ने वाला है। आप भले ही कम क्लासेस के अंदर करा रहे हो, आप भले ही क्लासेस उतनी कर रहे हो, सैटरडे संडे लगा रहे हो, बट मैं बताऊं एक इंसान ही है और इंसान को सैटरडे संडे चाहिए होते हैं। अगर आप स्टूडेंट को नहीं चाहिए लेकिन जो टीचर है उसको तो चाहिए ही चाहिए, है ना। ये एक बात समझ लीजिए आप, एक बहुत ही ऐसी चीज़ है, प्रैक्टिकल बात है। लेट्स बी प्रैक्टिकल. हम ना सोचे सैटरडे संडे हम विंटर ब्रेक छोटा कर देंगे, अरे विंटर ब्रेक स्टूडेंट का छोटा करोगे चलो चल जाएगा, वो टीचर का क्या होगा? वो भी तो बैठा हुआ है, उसको भी तो आपने साल पूरा साल ऐसे ही चलेगा। उस टीचर के घर भी, उस टीचर का भी घर द्वार होगा, उस टीचर के ही बच्चे होंगे, घर वाले होंगे, सब होंगे, वाइफ होगी, सब होंगे, माँ बाप होंगे, सबको टाइम देना होता है। एक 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 पर्टिकुलर बॉडी की गलती की वजह से, एनटीए की गलती की वजह से किन किन लोगों पे इंपैक्ट पड़ रहा है ये आप समझिए। और ये तो खाली आप बोल रहे हो टीचर्स पे इंपैक्ट, ये आप बोल रहे हो स्टूडेंट्स पे इंपैक्ट। भाई साहब सिर्फ स्टूडेंट्स और सिर्फ टीचर्स में इन्वॉल्व नहीं है, इसके अलावा इन्वॉल्व है आपके कॉलेजेस का स्टाफ। स्टाफ मतलब वो क्लीनिंग स्टाफ। हर आदमी सैटरडे संडे पहुंचेगा, हर आदमी की विंटर ब्रेक्स आप कम कर दोगे, लेकिन क्या तनख्वाह आप उसको उस काम की ज्यादा दे रहे हो? नहीं। कॉलेजेस में काम करने वालों की सैलरी उतनी है भैया, तुम सैटरडे संडे भी काम करोगे, तुम्हारी विंटर ब्रेक भी छोटी हो जाएंगी, सब खो जाएगा। घाटा स्टूडेंट का हुआ, क्या उनको यहां पर कंपनसेशन मिलेगा? क्या उनको कुछ रियायतें मिलेंगी इस फीस के मामले में? भाई जो चीज एक महीना डिले हुआ है, एक महीने की फीस आप कम करके ले लो। आप कहोगे नहीं हम तो सैटरडे संडे पढ़ा रहे हैं ना, अरे सैटरडे संडे जो आप पढ़ा रहे हो ये तो आप एक्स्ट्रा काम करवा रहे हो दूसरे से भी, समझ रहे हो आप? तो ऐसा नहीं होता है कि हम सैटरडे संडे पढ़ा के हम उनको, हम उस चीज़ को कॉलेजेस कर रहे हैं, ये तो कॉलेजेस की चीज़ है कि चलो ठीक है वो कॉलेज कर लेगा, लेकिन एनटीए सिर्फ रिजल्ट निकालेगा, इस पर कोई सॉल्यूशन नहीं दे रहा है, है ना। इसमें गवर्नमेंट का कोई भी सॉल्यूशन नहीं आया कि ये डिले हुआ, कैसे इसको ठीक किया जाए। कोई भी इस पर यहां पर बातचीत करने को, मतलब इसमें कोई सॉल्यूशन देने को तैयार नहीं है, अपना काम ही कर ले, बड़ी बात है। मैं एनटीए वालों से एक बात पूछना चाहता हूं, या फिर मैं एनटीए वालों को एक बात कहना चाहता हूं, आप स्टूडेंट्स बताइएगा मुझे, जिन लोगों की वजह से नेग्लिजेंस हुआ, रिजल्ट में डिले हुआ, कोई रीजन नहीं बता रहा है कि क्यों डिले हुआ, ठीक है, नीट की कंट्रोवर्सी चल रही है, समझ में आता है, चलो ठीक है, बट आपके पास वर्कफोर्स की कमी है क्या कि नीट वाले भी वही देख रहे हैं और एनटीए को भी वही देख रहे हैं, क्या सभी उसमें घुस गए हैं, इतना आपने वहाँ पर मामला ख़राब कर लिया है, है ना। लेकिन ठीक है चलो वो चीज़ भी छोड़ दीजिए, बट एनटीए का रिजल्ट डिक्लेयर क्यों नहीं होता है, क्यों डिले करते हैं? रीज़न तो खैर नहीं मिलने वाला किसी भी स्टूडेंट को, लेकिन यार आप सोचो जो लोग वहाँ पर इस काम को नेग्लिजेंस किए हैं वो लोगों के घर वाले, घर वालों के बच्चे, मतलब उन लोगों के बच्चे अगर इस वक्त इस काउंसलिंग के दौर में होते तो क्या आप क्या करते? भाई मान लीजिए कोई एनटीए का ऑफिशियल है और एनटीए के ऑफिशियल्स के बच्चे अगर इस वक्त क्लास ट्वेल्थ पास आउट करके CUET दे रहे होते तो आप उस वक्त क्या बोलते?
सो ऑल these things, सब लोग एक जैसे हैं यार, किसी के पास पावर है किसी के पास नहीं है, तो इसका मिसयूज ना किया जाए, है ना। मैं समझता हूं कि गलतियां होती हैं, ठीक है, अब रेक्टिफाई हो रही हैं तो वो भी बात समझ में आ रही है, बट राइट now CUET का जो रिजल्ट है उसमें डिले देखने को डेफिनेटली मिल रहा है, और अगली डेट क्या है उसके बारे में भी यहाँ पर कोई ऐसा बातचीत नहीं हुई है कि क्या डेट यहाँ पर अगली आने वाली है। अब यहाँ पर ये सब बातें जो हैं सिर्फ मैं ही नहीं बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोग इसको अपोज कर रहे हैं, जैसे मैं आपको जो बोल रहा था। अब यहाँ पर जेएनयू के जो यहाँ पर स्टाफ है, है ना, यूनिवर्सिटी ऑफिशियल्स ने कहा कि ठीक है हम लोग तैयार हैं, जो डिले हुआ है उसके लिए हम लोग तैयार हैं। कैसे हम लोग तैयार हैं? हम लोग ऐसे तैयार हैं कि हम लोग वेकेशंस को यहाँ पर छोटा कर देंगे, इस तरह से हम तैयार हैं, है ना। थर्टी डेज का अगर हमको बैक, अगर हम, हम यहाँ पर थर्टी डेज के डिले में हैं तो हम तीस दिन साल भर से कहीं ना कहीं निकाल लेंगे, है ना। हाँ, सब साल भर में बावन संडे होते हैं तो निकाल लेंगे, वेकेशन छोटी कर देंगे, इस तरह की बातें यहाँ करी जा रही है। लेकिन at the same time JNU के ही और भी यहाँ सीनियर ऑफिशियल्स हैं जो इस बात को अपोज करते हैं, जो इस सजेशंस को अपोज कर रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। लिखा हुआ है, meanwhile the JNU teachers association said they were opposed to the suggestions from a senior officials to schedule extra classes on Saturdays and shorten the winter vacations to make up for the time loss due to the delayed announcements of the CUET result. तो जो सीनियर ऑफिशियल्स, मैं थोड़ा सा यहाँ पर उल्टा बोल रहा था, सीनियर ऑफिशियल्स यहाँ पर जो बोल रहे हैं कि हाँ ये कट करेंगे हम टाइम, उसके यहाँ पर जो टीचर्स का एसोसिएशन है वो यहाँ पर बवाल करेगा। भाई जाहिर सी बात है, मैं आपसे बोल रहा हूं, खाली बच्चे को बुलाना है पढ़ने के लिए तो बच्चा आ जाएगा, लेकिन टीचर एसोसिएशन का टीचर्स को भी तो आना पड़ेगा। अरे भैया वो टीचर का भी तो घर द्वार है, उसको आप एक्स्ट्रा सैलरी दोगे नहीं। चलो पैसे की बात नहीं है, उस टीचर का टाइम कितना इंपॉर्टेंट है। वो टीचर सैटरडे संडे अपने घर वालों के लिए निकालेगा, उस टीचर को दस काम होते हैं, प्रैक्टिकली स्टूडेंट को भी होते हैं यार, हम भी सोचते हैं, हम भी एक टीचर हैं, हम भी सोचते हैं छह दिन काम करके सातवें दिन हमें भी अपने घर के काम करने होते हैं, संडे को हम अपना काम करने की कोशिश करते हैं। चलो ठीक है, आदमी के कपड़े खराब गंदे हो गए, वो कपड़े धुलने होते हैं, दस काम होते हैं घर के, सब चीजें होती हैं, सामान लाना होता है, एंड ऑल these things. लेकिन नहीं, उसमें भी इंसान कॉलेज जाएगा बच्चों को पढ़ाने के लिए, कितने मन मार के पढ़ाएगा। भाई देखो, मैं तो ये जानता हूं कि मैं भी एक टीचर हूं, तो एक टीचर को जब आज पढ़ाना होता है ना, तो उसके पढ़ाने के लिए उसका मेंटल स्टेटस साउंड होना बहुत जरूरी है। वो मेंटली एकदम शांत होके आया हो घर से, ये बहुत जरूरी है। इस उसमें आएगा कि अरे भाई जबरदस्ती क्लास लगवा दी यार, क्या हम नहीं पढ़ाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, टीचर नहीं पढ़ा सकता उतना अच्छा। और यहाँ पर ईमानदारी कहाँ रह गई बच्चों के साथ, बच्चों के साथ बेईमानी हो जाएगी यहाँ पर, होएगी होएगी। और ये चीज यहाँ पर टीचर्स एसोसिएशन इस बात को उठा रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही आप देखिए अंबेडकर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर जी हैं, उन्होंने बताया कि भाई उनके यूनिवर्सिटी के अंदर जो CUET के थ्रू एडमिशन होते हैं वो सत्ताईस प्रोग्राम्स के थ्रू होते हैं, और जो डिले यहां पर हो रहा है उसको कवर करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, we can cover by taking up classes on Saturdays and Sundays. वाह, नया ही चीज़ निकल आया, सैटरडे संडे में हम क्लास, देखो मैं सम, ठीक है, अब मैं क्या ही बोलूँ, गलतियाँ करी हैं तो उसको ठीक भी करना पड़ेगा इस एकेडमिक ईयर। लेकिन कितने सारे स्टूडेंट्स हैं, साढ़े तेरह लाख स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर, साढ़े तेरह, थर्टीन पॉइंट फोर एक लैक्स अप्रॉक्स ये स्टूडेंट्स थे जिन्होंने यहाँ पर CUET का एग्जाम दिया। अब आप बताइए मुझे कि ये नंबर्स इतना बड़े हैं ना, इतने बड़े नंबर्स हैं कि इतने स्टूडेंट अगर सामने खड़े हो जाएंगे ना एनटीए ऑफिस के बाहर आके, साढ़े तेरह लाख, तो एनटीए की बिल्डिंग दिखना बंद हो जाएगी, इतना घेरा हो जाएगा, इतने इतने किलोमीटर तक यहाँ पर जाम लग जाएंगे बाहर। ये तो बच्चे बेचारे नादान है ना, इनको यहाँ पर झेलना पड़ेगा इस चीज़ को लेकर कि इनका करिकुलम छोटा हो जाएगा, बदले में कुछ ऐसा कुछ फीस का रिबेट नहीं है, प्रेशर ऊपर से है कि आपको समझनी है टाइम में, सब चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं। और इतना ही नहीं इससे इंपैक्ट हुआ है, सिर्फ स्टूडेंट्स इंपैक्ट नहीं हुए हैं, इसमें टीचर्स भी इंपैक्ट होंगे, इसमें वो स्टाफ भी इंपैक्ट होगा। आप देखो ना, टीचर है एक, एक टीचर है, खाली टीचर थोड़ी है, मतलब एनटीए ने गलती करी, अब टीचर खाली इंपैक्टेड नहीं है, टीचर तो जाएगा ही जाएगा, टीचर से ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है वो स्टाफ का, वो स्टाफ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है जो क्लीनिंग करता है। कॉलेजेस के अंदर क्लीनिंग होता है, कॉलेजेस के अंदर झाड़ू पोछे लगते हैं, उनको भी आप बुलाओगे डेली। वो बेचारे जो आपके छोटी छोटी सैलरीज पे वो घर चला रहे होते हैं, वो आके झाड़ू पोछा करेंगे, वो आके कॉलेजेस के जो फिल्टर्स हैं पानी पीने वाले उसको ठीक करेंगे, टॉयलेट्स को क्लीन करेंगे, सब चीज़ें चलेंगी, क्योंकि बच्चे आएंगे, एक यूनिवर्सिटी प्रॉपर सैटरडे संडे को मंडे ट्यूसडे की तरह फंक्शन करेगी, तो वो तो आदमी सात दिन काम कर रहा है। आप समझ पा रहे होगे होपफुली कि मैं क्या बोल रहा था, बट एनीवे ये सब कंसर्न्स तो हैं वो हैं ही। बट राइट नाउ जो CUET का रिजल्ट है, ये मुझे आर्टिकल दिखा तो मैं थोड़ा सा वो हो गया कि यार कब तक इस तरह की न्यूज़ मैं डेली देख रहा हूँ, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, मैंने कहा कब तक चल रहा है यार। अभी मुझे लग नहीं रहा है कि रिजल्ट बहुत जल्दी आएगा, लेकिन अगर एनटीए ने रिजल्ट निकाल दिया तो भाई ये कोई नौवे अजूबे से कम नहीं होगा इतनी जल्दी। कल ही तक आप ले रहे थे, आप, आप आंसर की के वो प्रोविजनल आंसर की के आप रिस्पॉन्सेज ले रहे हो, इतनी जल्दी कैसे आ सकता है, है कि नहीं? बट एनीवे ठीक है, चलिए यहीं पर अपने हम आज के डिस्कशन को समाप्त करते हैं और मिलते हैं अपने अगले सेशन में। तो थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।